नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel दोस्तों, मैं आप लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ इतिहास चैप्टर तीन, बंधुत्व, जातीय तथा वर्ग पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊँगा। प्रश्न नंबर एक, स्पष्ट कीजिए कि विशिष्ट परिवारों में पितृवंशिकता क्यों महत्वपूर्ण रही होगी? उत्तर, पितृवंशिकता का अर्थ है वह वंश परंपरा जो पिता के बाद पुत्र, फिर पौत्र, प्रपौत्र इत्यादि से चलती है। इतिहासकार परिवार और बंधुता संबंधित विचारों का विश्लेषण करते हैं। इसका अध्ययन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे इनकी सोच का पता चलता है। संभवतः इन विचारों ने लोगों के क्रियाकलापों को प्रभावित किया होगा। इसी तरह व्यवहार से विचारों में बदलाव आया होगा। हमें इस बात को स्पष्ट संकेत ऋग्वेद जैसे कर्म कांडीय ग्रंथ से भी मिलता है। विशिष्ट परिवारों में वस्तुतः शासक परिवार एवं संपन्न परिवार शामिल थे। ऐसे परिवारों की पितृवंशिकता निम्नलिखित दो कारणों से महत्वपूर्ण रही होगी। नंबर एक, वंश परंपरा को नियमित रखने हेतु धर्म सूत्रों की माने तो वंश को पुत्र ही आगे बढ़ाते हैं, अतः सभी परिवारों की कामना पुत्र प्राप्ति की थी। यह तथ्य ऋग्वेद के मंत्रों से स्पष्ट हो जाता है कि इनमें पिता अपनी पुत्री के विवाह के समय इंद्र से उनके लिए पुत्र की कामना करता है। नंबर दो, उत्तराधिकार संबंधित विवाह संबंधित विवाद से बचने हेतु। नंबर एक, विशिष्ट विशिष्ट परिवारों के माता पिता नहीं चाहते कि उनके बाद उत्तराधिकार को लेकर किसी प्रकार का झगड़ा हो। राज परिवारों में तो उत्तराधिकार के रूप में राजगद्दी भी शामिल थी, अतः पुत्र न होने पर अनावश्यक विवाद होता था। प्रश्न नंबर दो, क्या आरंभिक राज्यों में शासक निश्चित रूप से क्षत्रिय ही होते थे? चर्चा कीजिए। उत्तर, आरंभिक राज्यों में शासक निश्चित रूप से क्षत्रिय ही नहीं होते थे, बल्कि अन्य वर्गों से भी वंश वर्गों से भी संबंधित होते थे। देश के अंदर शुरू से ही वर्ण व्यवस्था जटिल थी और चारों वर्षों चारों वर्षों के लिए अलग अलग कर्तव्य निर्धारित थे। उनके अनुसार राज्य करने का अधिकार केवल क्षत्रिय वर्ग के लोगों वर्ग के लोगों को ही था। धर्मसूत्रों और धर्मशास्त्रों में इसे एक आदर्श व्यवस्था के रूप में उल्लेख किया गया है। क्षत्रियों का कर्म शासन करना, युद्ध करना, लोगों की सुरक्षा प्रदान करना, न्याय करना, यज्ञ करवाना, वेद पढ़वाना और दान दक्षिणा देना था। ब्राह्मण भी इस व्यवस्था ब्राह्मण भी इस व्यवस्था से संतुष्ट थे क्योंकि इन्हें सामाजिक ढांचे में पहला स्थान प्राप्त था और वह वर्ण व्यवस्था को दैवीय व्यवस्था मानते थे। यह भी सत्य है कि ग्रंथों में गैर क्षत्रिय राजा होने के प्रमाण मिलते हैं। कई महत्वपूर्ण राजवंशों की उत्पत्ति अन्य वर्गों से हुई थी। मौर्य, जिन्होंने एक विशाल साम्राज्य पर शासन किया, के उदय को लेकर गर्मजोशी से बहस होती रही है। बाद में बौद्ध ग्रंथों में यह इंगित किया गया है कि वे क्षत्रिय थे, किंतु ब्राह्मणीय शास्त्र उन्हें निम्न कुल का मानते हैं। शुंग और कर्ण जो मौर्य के उत्तराधिकारी थे, ब्राह्मण थे। वस्तुतः राजनीतिक सत्ता का उपभोग हर वह व्यक्ति कर सकता था जो सर्व समर्थन और संसाधन जुटा सके। एक और बात है यह कि सातवाहन कुल के सबसे प्रसिद्ध शासक गोमती पुत्र श्री सातकर्णी ने स्वयं को अनूठा ब्राह्मण और साथ ही क्षत्रियों के दर्प का हनन करने वाला बताया था। उसने यह भी दावा किया कि चारों वर्गों में भीतर विवाह संबंध होने पर उन, उसने रोक लगाई, किंतु फिर भी रुद्रदामन के परिवार से उसने विवाह संबंध स्थापित किए। जाति प्रथा के भीतर आत्म सा साथ होना वधुता एक जटिल सामाजिक प्रक्रिया थी। सातवाहन स्वयं को ब्राह्मण वर्ण का बताते थे, जबकि ब्राह्मण ब्राह्मणीय शास्त्र के अनुसार राजा और क्षत्रिय होना चाहिए। वह वर्ण व्यवस्था की मर्यादा बनाए रखने का दावा करते थे, किंतु साथ ही उन लोगों से वैवाहिक संबंध भी स्थापित करते थे। प्रश्न नंबर तीन, द्रोण, हिडिंबा और मातंग की कथाओं में धर्म के मापदंडों की तुलना कीजिए, वह अपने उत्तर को भी स्पष्ट कीजिए। उत्तर नंबर एक, द्रोण की कथा और धार्मिक मापदंड। द्रोण के पास एकलव्य नामक वनवासी निषाद शिकारी समुदाय आया। द्रोण जो धर्म समझते थे, उसके अनुसार उन्होंने उसे शीर्ष के शीश के रूप में स्वीकार करने से मना कर दिया। एकलव्य ने वन से वन में लौटकर मिट्टी से द्रोण की प्रतिमा बनाई और उसे अपना गुरु मानकर वह स्वयं ही तीर चलाने का आरंभ करने लगा। समय के साथ वह तीर चलाने में सिद्धहस्त हो गया। बहुत दिन बाद एक दिन गुरु राजकुमार अपने कुत्ते के साथ जंगल में शिकार करते हुए एकलव्य के समीप पहुँच गए। कुत्ते, कुत्ता काले मृग की चमड़ी के वस्त्र में लिपटे निषाद को देखकर भौंकने लगा। एकलव्य ने एक साथ सात तीर चलाकर उसका मुँह बंद कर दिया। जब वह कुत्ता लौटा तो पांडव तीरदारी का यह तीरदाजी का यह अद्भुत द्रोण ने अपने प्रिय शिष्य अनु अर्जुन के सामने यह प्रण किया था कि उसे वे विश्व के अद्वितीय तीरंदार तीरंदाज बनाएँगे। इस दृश्य को देखकर अर्जुन ने द्रोण को उनका प्रण याद दिलाया। द्रोण एकलव्य के पास गए।
उसने उन्हें अपना गुरु मानकर प्रणाम किया। जब द्रोण ने गुरु दक्षिणा के रूप में एकलव्य से उनके दाहिने हाथ का अंगूठा मांग लिया, एकलव्य ने फौरन गुरु का, गुरु को अपना अंगूठा काट कर दे दिया। अब एकलव्य तीर चलाने में उतना तेज नहीं रहा। इस तरह द्रोण ने अर्जुन को दिए वचन को निभाया। कोई भी अर्जुन अर्जुन से बेहतर धनुर्धारी नहीं रहा। हालाँकि गुरु को ऐसा नहीं करना चाहिए। टिप्पणी, उपयुक्त कथा से दो बातें स्पष्ट है कि द्रोण एक ब्राह्मण थे, उनका काम शिक्षा देना था तथा वर्ण व्यवस्था वर्ण व्यवस्था के अनुसार सैनिक दायित्व का निर्वाह क्षत्रिय करते थे। द्रोण के शिष्य पांडव और कौरव क्षत्रिय थे। वे उन्हें धर्मसूत्र या वर्ण व्यवस्था द्वारा निर्धारित धर्म का अनुसरण करते हुए धनुर्विद्या की शिक्षा दे रहे थे। दूसरी बात, इस कहानी के द्वारा निषादों को यह संदेश दिया जा रहा है कि वे वनवासी आदिवासी हैं, अतः वे वर्ण व्यवस्था के अनुसार उच्च वर्गों की बराबरी का दावा नहीं कर सकते। नंबर दो, हिडिंबा की कथा और धार्मिक मापदंड। पांडव गहन वन में चले गए थे, थककर वे सो गए। केवल द्वितीय पांडव भीम, जो अपने बल के लिए प्रसिद्ध थे, रखवाली कर रहे थे। एक नर बच्ची राक्षस को पांडवों की मानुष गंध ने विचलित किया और उसने अपनी बहन हिडिंबा को उन्हें पकड़कर लाने के लिए भेजा। हिडिंबा भीम को देखकर मोहित हो गई और एक सुंदर स्त्री के वेश में उसने भीम के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा, जिसे उन्होंने अस्वीकार कर दिया। इस बीच राक्षस वहां आ गया और उसने भीम को युद्ध के लिए ललकारा। भीम ने उनकी चुनौती को स्वीकार किया और इस, उसका वध कर दिया। शोर सुनकर अन्य पांडव जाग गए। हिडिंबा ने उन्हें अपना परिचय दिया और भीम के प्रति अपने प्रेम से उन्हें अवगत कराया। वह कुंती से बोली, हे उत्तम देवी, मैंने मित्र बांधव और अपने धर्म का भी परित्याग कर दिया है और अपने वाग संदृत पुत्र का अपने पति के रूप में चयन किया है। चाहे अब मुझे मूर्ख समझें अथवा अपनी सम, समर्पित दासी, कृपया मुझे अपने साथ लें तथा अपना पुत्र मेरा पति, आपका पुत्र मेरा पति हो। अतः युधिष्ठिर इस शर्त पर विवाह के लिए तैयार हो गए कि भीम दिन भर हिडिंबा के साथ रहकर रात्रि में उनके पास आ जाएंगे। दोनों का विवाह संपन्न हुआ। हिडिंबा ने एक राक्षस पुत्र को जन्म दिया, जिसका नाम घटोत्कच रखा गया। तत्पश्चात माँ और पुत्र पांडवों को छोड़कर वन में चले गए, किंतु घटोत्कच ने यह प्रण किया कि जब भी पांडवों को उनकी जरूरत होगी वह उपस्थित हो जाएगा। टिप्पणी, कुछ इतिहासकारों का यह मत है कि राक्षस उन लोगों को कहा जाता था जिनके आचार व्यवहार उन मापदंडों से भिन्न थे जिनका चित्रण ब्राह्मणीय ग्रंथों में हुआ था।
नंबर तीन, मातंग की कथा और धार्मिक माप मानदंड। एक बार बोधिसत्व ने बनारस नगर के बाहर एक चंडाल के पुत्र के रूप में जन्म लिया। उनका नाम मातंग था। एक दिन वह किसी कार्यवश नगर में गए। वहाँ उनकी मुलाकात दैत्य मांगलिक नामक एक व्यापारी की पुत्री से हुई। उन्हें देखकर वह चिल्लाई, मैंने कुछ अशुभ देख लिया है। यह कहकर उसने अपनी आँखें धोई। उसके क्रोधित सेवकों ने मातंग की पिटाई की। विरोध में मातंग व्यापारी के घर के दरवाजे के बाहर जाकर लेट गए लेट गए। सातवें रोज घर के लोगों ने बाहर आकर दृश्य धृत को उन्हें सौंप दिया। धृत्य उपवास से छिड़े हुए मातंग को लेकर चांडाल बस्ती में आई। घर लौटने पर मातंग ने संसार त्यागने का निर्णय लिया। अलौकिक शक्ति हासिल करने के उपरांत वह बनारस लौटे और उन्होंने धृत से विवाह कर लिया। माड माडेंड कुमार नामक उनका एक पुत्र हुआ। बड़े होने पर उसने तीन वेदों का अध्ययन किया तथा प्रत्येक दिन वह सोलह हजार ब्राह्मणों को भोजन कराता था। एक दिन फटे वस्त्र पहने तथा मिट्टी का भिक्षा पात्र हाथ में लिए मातंग अपने पुत्र के दरवाजे पर आए और उन्होंने भोजन मांगा। उन्हें देखकर मांडव्य ने कहा कि तुम देखने से एक पतित प्रतीत होते हो, अतः तुम भिक्षा के योग्य नहीं हो, भोजन ब्राह्मणों के लिए है। मातंग ने उत्तर दिया, उन्हें अपने जन्म पर गर्व है, वह अज्ञानी है, वह भेंट के पात्र नहीं है। इसके विपरीत जो लोग दोष मुक्त हैं वह भेंट के योग्य हैं। मार्तंड ने क्रोधित होकर अपने सेवकों से मातंग को घर से बाहर निकालने का निकालने को कहा। मातंग आकाश में जाकर अदृश्य हो गए। जब नृत्य मांगलिक को इस प्रसंग के बारे में पता चला तो वह उनसे माफ़ी मांगने के लिए उनके पीछे आई। टिप्पणी उपयुक्त कथा से यह पता चलता है कि लोग महान धार्मिक संत या भिक्षु को भी उनके निम्न वर्ग, वर्ण या जाति से संबंधित होने के कारण उनके साथ घृणा तथा तिरस्कार का व्यवहार करते हैं। हालाँकि बोधिसत्व मातंग की अलौकिक शक्ति को देखने के बाद विशिष्ट परिजन उनसे क्षमा याचना करते हैं। प्रश्न नंबर चार, किन मायनों में सामाजिक अनुबंध की बौद्ध अवधारणा समाज में उन ब्राह्मणीय दृष्टिकोण से भिन्न थी जो पुरुष युक्त पर आधारित था? उत्तर, बौद्धों के अनुसार भारतीय समाज में विषमता मौजूद थी, लेकिन यह यह भेद न तो नैसर्गिक है और न ही स्थायी है। जो जन्म के आधार पर ब्राह्मण अपने अनेक सूत्रों जैसे पुरुष सूत्र में उल्लेख करते हैं, उन्हें बौद्ध अवधारणा सीधे सिरे की, सिरे से खारिज करती है। सामाजिक अनुबंध के बारे में बौद्धों ने समाज में फैली विषमताओं के संदर्भ में एक अलग अवधारणा प्रस्तुत की। साथ ही समाज में फैले अंतर विरोधी को नियमित करने के लिए जिन संस्थाओं की आवश्यकता थी, उन पर भी अपना दृष्टिकोण सामने रखा। सूत पिटक नामक ग्रंथ में एक मिथक वर्णित है। वनस्पति जगत की अविकसित था। सभी जीव शांति में, शांति के एक निर्वाह लोक में रहते थे और प्राकृतिक से उतना ही ग्रहण करते थे जितना एक समय में, समय के भोजन की आवश्यकता होती है। किंतु यह अवस्था क्रमशः पतनशील हुई। मनुष्य अधिकाधिक लालची, प्रति हिंसक और कपटी हो गए। कर वह मूल्य था जो लोग राजा की सेवा के बदले उसे देते थे। यह मिथक इस बात को भी दर्शा, दर्शाता है कि आर्थिक और सामाजिक संबंधों को बनाए, बनाने में मानवीय कर्म का बड़ा हाथ था। इस तथ्य के कुछ और आश्रय भी है। उदाहरण, यदि मनुष्य स्वयं एक प्राणी प्रणाली को बनाए रखने के लिए जिम्मेदार थे तो भविष्य में उनके, उनमें परिवर्तन भी ला सकते थे। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित अवतरण महाभारत से है, जिसमें ज्येष्ठ पांडव युधिष्ठिर दूत संजय को संबोधित कर रहे हैं। संजय धृतराष्ट्र गृह के सभी ब्राह्मणों और मुख्य पुरोहित को मेरा विनीत अभिवा, अभिवादन दीजिएगा। मैं गुरु द्रोण के सामने नतमस्तक होता हूँ। मैं कृपाचार्य का चरण स्पर्श करता हूँ और कुरु वंश के प्रधान भीष्म के मैं वृद्ध राजा धृतराष्ट्र को नमन करता हूँ। मैं उनके पुत्र दुर्योधन और उनके अनुजों के स्वास्थ्य के बारे में पूछता हूँ तथा उनको शुभ कामनाएँ देता हूँ। मैं उन सब कुरु योद्धाओं योद्धाओं का अभिनंदन करता हूँ जो हमारे भाई, पुत्र और पौत्र हैं। सर्वोपरि मैं उन महामती विदुर को जिनको जन्म दासी से हुआ है, जिनको जन्म दासी से हुआ है, नमस्कार करता हूँ जो हमारे पिता और माता के दृश्य हैं। मैं उन सभी वृद्ध स्त्रियों को प्रणाम करता हूँ जो हमारी माताओं के रूप में जानी जाती हैं, जो हमारी पालियाँ हैं। उनसे यह कहिएगा कि मैं आशा करता हूँ कि वह सुरक्षित हैं। मेरी ओर से उन कुल वधुओं का जो उत्तम परिवारों में जन्मी हैं और बच्चों की माताएँ माताएँ हैं, अभिनंदन कीजिएगा तथा हमारी पुत्रियों का आलिंगन कीजिएगा। सुंदर सुगंधित सुवेशित गणिकाओं को शुभकामनाएँ दीजिएगा। दासियों और उनकी संतानों और वृद्ध विकलांग और असहाय जनों को भी मेरी ओर से नमस्कार कीजिएगा। इस सूची को बनाने के आधारों की पहचान कीजिए। उम्र, लिंग, वेद व बंधुत्व के संदर्भ में क्या कोई अन्य आधार भी है? प्रत्येक श्रेणी के लिए स्पष्ट कीजिए कि सूची में उन्हें एक विशेष स्थान पर क्यों रखा गया है। उत्तर, इस सूची में जिन आधारों को इसके निर्माण हेतु मान्यता दी गई है, उनकी पहचान करते हुए हम कह सकते हैं कि उम्र, लिंग भेद, बंधुत्व के संदर्भ में साथ साथ गुरु शिष्य के संबंध, राजा के प्रति सम्मान, माताओं के प्रति अभिनंदन विशेष रूप से ध्यान में रखे गए हैं। नंबर एक, इस सूची में सर्वप्रथम युधिष्ठिर ने कौरवों के दूत संजय को संबोधित करते हुए अपने राज्य के सभी ब्राह्मणों और मुख्य पुरोहित को अपना विनीत अभिवादन प्रस्तुत किया। वस्तुत महाकाव्य काल में भी क्षत्रिय पूरे ब्राह्मण वर्ण और अभिनंदन का अभिनंदन या सम्मान करते थे, क्योंकि उन्हें समाज में उनकी विद्वता, ज्ञात आदि के लिए सर्वोच्च स्थान सामाजिक ढांचे में केवल दिखाने के लिए नहीं बल्कि व्यवहारिक ढांचे में भी प्राप्त था। नंबर दो, ब्राह्मणों के उपरांत युधिष्ठिर ने गुरु द्रोण के प्रति हृदय से नमस्कार न हृदय से नतमस्तक होकर अपने सम्मान की अभिव्यक्ति की। वह द्रोण की तरह कृपाचार्य को भी गुरु मानते थे। नंबर तीन, तत्पश्चात उन्होंने कुरुओं के प्रधान और उम्र में सबसे बड़े भीष्म पितामह को सम्मान दिया, क्योंकि वह अपनी योग्यता के साथ साथ उम्र और अनुभव की दृष्टि से भी सम्मानीय थे। नंबर चार, यद्यपि धृतराष्ट्र कौरवों के पिता थे, लेकिन उन्हें भी युधिष्ठिर ने सम्मान दिया, क्योंकि वह वृद्ध होने के साथ साथ हस्तिनापुर के नरेश भी थे। नंबर पाँच, युधिष्ठिर मर्यादा पुरुषोत्तम में पुरुषोत्तमों में से एक थे। इंसानियत उनके व्यवहार और विचारों से अभिव्यक्त होती है। यद्यपि साहित्यकारों ने पुरुष दुर्योधन को एक अच्छे पात्र के रूप में उपस्थित नहीं किया है, तथापि युधिष्ठिर ने दुर्योधन और उनके उनके अनेक छोटे भाइयों के बारे में राजपूत संजय से पूछकर दृष्ट शिष्टाचार का निर्वाह किया और अपनी शुभकामनाएँ उन्हें प्रस्तुत की। निस्संदेह यह शिष्टाचार का तकाजा है। नंबर छः, उस काल में एक वीर दूसरे वीर या योद्धा का सम्मान करता था। फलत संजय ने युधिष्ठिर से कहा, मैं उन सब युवा कुरु योद्धाओं का अभिनंदन करता हूँ जो हमारे भाई, पुत्र और पौत्र हैं। नंबर सात, युधिष्ठिर सम्मान का अगला आधार बौद्धिक स्तर को बनाते हैं। विदुर विद्वानों में सर्वोपरि थे। निस्संदेह उनका जन्म एक दासी की कोख में हुआ था, लेकिन युधिष्ठिर जन्म के आधार पर आधारित वर्ण व्यवस्था में यकीन नहीं रखते थे। अतः उन्होंने बौद्धिक स्तर के आधार पर विदुर को नमन किया और उन्हें अपने पिता और माता के समान सहृदय बताया। नंबर आठ, तत्पश्चात युधिष्ठिर ने संजय से स्त्रियों, विशेषकर वृद्धा और अपनी माता की उम्र की नारियों के प्रति अपना नमस्कार व सम्मान देने के लिए कहा। यह इस बात का प्रतीक है कि उस समय के लोग नारियों का बहुत सम्मान करते थे। उन्होंने शीघ्र ही अपने छोटे भाइयों, पुत्रों, पौत्रों आदि की पत्नियों के लिए उम्मीद जताई थी कि वह पूर्णतः सुरक्षित होंगे। उन्होंने कुलवधुओं को जो उत्तम परिवारों में जन्मी है और बच्चों की माताएँ हैं, उनके शुभकामनाएँ देने के लिए भी कहा। नंबर नौ, यही नहीं, यह अन्य अन्य आधार पर युधिष्ठिर ने कुरु राज्य को सुदूर सुगंधित और अच्छे वस्त्र पहनने वाली गायिकाओं को शुभ को भी शुभकामनाएँ दी और अंत में वृद्ध, विकलांग और असहाय जनों को जिन्होंने नमस्कार कहा। यद्यपि वह सभी सामाजिक अनुक्रम में सबसे नीचे हैं, लेकिन उन्हें न भुलाकर युधिष्ठिर ने एक बार पुनः अपनी महानता और श्रेष्ठ व्यवहार का परिचय दिया। हमारे विचार में विचार से व्यापारी, सौदागर, कृषक, भूमिहीन, मजदूर और सेवक सेविकाओं को भी सम्मान मिलना चाहिए, क्योंकि तथाकथित तीसरे तथा चौथे वर्ण के लोग भी समाज के लिए बहुत ही उपयोगी और मेहनत के कार्य करते थे। निम्नलिखित पर एक लघु निबंध लिखिए, लगभग 500 शब्दों में। प्रश्न नंबर छः, भारतीय साहित्य के प्रसिद्ध इतिहासकार मॉरिस वेटर विटज ने महाभारत के बारे में लिखा है कि चूँकि महाभारत संपूर्ण साहित्य का प्रतिनिधित्व करता है, बहुत सारी और अनेक प्रकार की चीज़ें इनमें निहित है। वह भारतीयों की आत्मा की अगाध गहराई को एक दृष्टि प्रदान करता है। चर्चा कीजिए। उत्तर, महाभारत प्राचीन भारत का एक अत्यधिक महत्वपूर्ण महाकाव्य है। आज भी भारतीय जनजीवन पर इसका आगाव प्रभाव है। तत्कालीन जन जीवन के लगभग सभी महत्वपूर्ण पहलुओं का सजीव चित्रण इस महाकाव्य में किया गया है। भारतीय साहित्य के सुप्रसिद्ध इतिहासकार मैसिक विटर विटर ने महाभारत के महत्व पर प्रकाश डालते हुए लिखा था, चूँकि महाभारत संपूर्ण साहित्य का प्रतिनिधित्व करता है, बहुत सारी और अनेक प्रकार की चीज़ें इनमें निहित है। यह हमें भारतीय जनसामान्य की आत्मा की अगाध गहराई का दिग्दर्शन कराता है। उल्लेखनीय है कि महाभारत काल तक आयो का संपूर्ण भारत में विस्तार हो चुका था। सभी स्थानों पर आयो के विभिन्न कुल राज्य कर रहे थे। कौरवों और पांडवों का संघर्ष धर्म और अधर्म का औचित्य और अनौचित्य और संघर्ष है। पांडव धर्म और औचित्य के तथा कौरव अधर्म एवं अनौचित्य के प्रतीक हैं। श्री कृष्ण जिन्हें विष्णु का अवतार माना जाता था, इसी इसी कारण पांडवों का समर्थन करते थे। इस संघर्ष में पांडवों की कौरवों पर विजय वास्तव में धर्म की अधर्म पर विजय है। धर्म और अधर्म की इस संघर्ष में विभिन्न पात्रों एवं कथानकों के माध्यम से भारतीय जनमानस को धर्म के मार्ग की ओर प्रेरित करने का प्रयास किया गया। इसलिए तो गांधारी अपने ज्येष्ठ पुत्र दुर्योधन को पांडवों से युद्ध न करने की सलाह देते हुए देते हुए कहती है, शांति की संधि करके तुम अपने पिता मेरा और अपने शुभेच्छुकों का सम्मान करोगे। विवेकी पुरुष जो अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखता है, वही अपने राज्य की रखवाली करती है। लालच एवं क्रोध मनुष्य को लाभ से दूर खदेड़ ले जाते हैं। इन दोनों शत्रुओं को पराजित कर राजा संपूर्ण पृथ्वी को जीत सकता है। हे पुत्र, तुम विवेकी और वीर पांडवों के साथ सान्द्र इस पृथ्वी का भोग करोगे। युद्ध में कुछ भी शुभ नहीं होता, न धर्म और अर्थ की प्राप्ति होती है और न ही प्रशंसा की। युद्ध के अंत में सफलता मिले यह भी निश्चित नहीं। अपने मन को युद्ध से लिप्त मत करो। इतिहास साक्षी है कि दुर्योधन ने अपनी माता की सलाह की अपेक्षा की और भाग्य में भाग्य ने उनकी उनसे युद्ध लड़ा और पराजित होकर सर्वनाश हो सर्वनाश को प्राप्त हो गया। महाभारत में भारतीय शिष्टाचार का आदर्श रूप देखने को मिलता है। धर्मपुत्र युधिष्ठिर भारतीय शिष्टाचार का सजीव उदाहरण है। जैसा कि महाभारत के निम्नलिखित अवतरण से स्पष्ट होता है कि जिसमें ज्येष्ठ पांडव युधिष्ठिर जो धर्मपुत्र के नाम से प्रसिद्ध हुए, संजय को संबोधित करते हुए कहते हैं कि संजय धृष्टाचार के सभी ब्राह्मणों और मुख्य पुरोहित को मेरा विनीत अभिवा अभिवादन दीजिएगा। मैं गुरु द्रोण के सामने नतमस्तक होता हूँ। मैं कृपाचार्य के चरण स्पर्श करता हूँ और कुरु वंश के प्रधान भीष्म के मैं वृद्ध राजा धृतराष्ट्र को नमन करता हूँ। मैं उनके पुत्र दुर्योधन और उनके अनुजों के स्वास्थ्य के बारे में पूछता हूँ तथा उनको शुभकामनाएँ देता हूँ। मैं उन सब यु युवा कुरु योद्धाओं का अभिनंदन करता हूँ जो हमारे भाई, पुत्र और पौत्र हैं। सर्वोपरि मैं उन महामती विदुर को जिनका जन्म दासी से हुआ है नमस्कार करता हूँ जो हमारे पिता और माता से सदृश हैं। मैं उन सभी वृद्ध स्त्रियों को प्रणाम करता हूँ जो हमारी माताओं के रूप में जानी जाती है, जो हमारी पत्नियाँ हैं। उनसे यह कहिएगा कि मैं आशा करता हूँ कि वह सुरक्षित हैं। मेरी ओर से उन कुलवधुओं का जो उत्तर उत्तम परिवारों में जन्मी है और बच्चों की माताएँ हैं, अभिनंदन कीजिएगा तथा हमारी पुत्रियों की अभी आलिंगन कीजिएगा। सुंदर सुगंधित सुवेशित गणिकाओं को शुभकामनाएँ दीजिएगा। दासियों और उनकी संतानों तथा वृद्ध विकलांग और असहाय को भी मेरी ओर से नमस्कार कीजिएगा। वास्तव में शिष्टाचार का यह नमूना स्वयं में अद्वितीय है। इसमें आयु, लिंग का बंधुत्व भाव के साथ साथ कुलीनता, प्रेम, सुंदरता, दासता, विकलांगता और असहायता के आधार पर सभी के प्रति शिष्टाचार प्रकट किया गया। युधिष्ठिर ने सबसे पहले ब्राह्मणों और ब्राह्मणों और मुख्य पुरोहित का अभिवादन किया, क्योंकि उनकी स्थिति समाज में सर्व सर्वो सर्वोच्च थी। तत्पश्चात उन्होंने अपने गुरु द्रोणाचार्य का नतमस्तक अभिवादन करने की बात कही और फिर कृपाचार्य एवं कुरु वंश के प्रमुख भीष्म पितामह के चरण स्पर्श की, क्योंकि भीष्म आयु में सबसे बड़े और योग्यता की दृष्टि से आदरणीय थे। भीष्म पितामह के अभिवादन के बाद उन्होंने कौरवों के पिता और अपने संबंधित हस्तिनापुर नरेश धृतराष्ट्र को नमन किया। युधिष्ठिर ने दुर्योधन की दुर्भावनाओं को भुलाकर कौरवों के स्वास्थ्य के विषय में पूछा तथा उन्हें अपनी शुभकामनाएँ भी भेजी। वे युवा कुरु योद्धाओं को भी नहीं भूले और उन्होंने महामती विदुर का भी सम्मानपूर्वक अभिवादन किया। अंत में युधिष्ठिर ने वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत सबसे निचले स्तर पर स्थित दास दासियों, विकलांगों, असहायों आदि के प्रति भी अपना अभिवादन भेजा। इस प्रकरण में जहाँ एक और युधिष्ठिर की शालीनता एक एवं विनम्रता का परिचय मिलता है, वहीं यह भी स्पष्ट होता है कि वह वर्ण व्यवस्था द्वारा स्थापित मान मापदंडों का पालन करते थे। वास्तव में महाभारत का मूल उद्देश्य भारतीय समाज एवं संस्कृति को जीवन की कुछ मूल मान्यताओं की ओर आकर्षित करता है। महाभारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण then Shrimad Shrimad Bhagavad Gita है, जो संपूर्ण भारतीय दर्शन का निचोड़ है। इसमें मोक्ष प्राप्ति के तीनों मार्गों, ज्ञान, कर्म और भक्ति का अदृश्य समन्वय देखने को मिलता है। ऐतिहासिक दृष्टि से महाभारत का सर्वाधिक महत्व इस तथ्य से निहित है कि इससे हमें उत्तर वैदिक काल के बाद की कुछ सब शताब्दियों की सामाजिक और सांस्कृतिक दशा को जानने में महत्वपूर्ण सहायता मिलती है। निसंदेह राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सांस्कृतिक, नैतिक तथा आध्यात्मिक दृष्टि से भारतीय जीवन पर इस महाकाव्य का गंभीर प्रभाव रहा है। प्रश्न नंबर सात, क्या यह संभव है कि महाभारत को एक ही रचयिता रचयिता था? चर्चा कीजिए। उत्तर, संभवतः मूल कथा के रचयिता भाट सारथी थे, जिन्हें सूत के नाम से जाना जाता था। यह क्षत्रिय योद्धाओं के साथ युद्ध क्षेत्र में पाए क्षेत्र में जाते थे और उनकी विजय व उपलब्धियों के बारे में कविताएँ लिखते थे। यह रचनाएँ मौखिक रूप से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुँचती रही। इतिहासकारों का अनुमान है कि पाँचवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व से ब्राह्मणों ने इस कथा परंपरा पर अपना अधिकार कर लिया और इसे लिखा। यह वह काल था जब कुरु और पंचाल, जिसके इर्द गिर्द महाभारत की कथा घूमती है, मात्र सरदारी के राजतंत्र के रूप में उभर रहे थे। यह भी संभव है कि नए राज्यों की स्थापना के समय होने वाली उथल पुथल के कारण पुराने सामाजिक मूल्यों के स्थान पर नवीन मापदंडों की स्थापना हुई, जिनका इस कहानी के कुछ भागों में वर्णन मिलता है। लगभग 200 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी के बीच हम इस ग्रंथ के रचनाकार, रचनाकाल का एक और स्तर देखते हैं। यह वह समय था जब विष्णु देवता की आराधना प्रभावी हो रही थी तथा श्री कृष्ण को जो इस महाकाव्य के महत्वपूर्ण नायकों में से हैं, उन्हें विष्णु का रूप बताया जा रहा था। कालांतर में लगभग 200-400 ईस्वी के बीच मनुस्मृति से मिलते जुलते वेद उपदेशात्मक प्रकरण महाभारत में जोड़े गए। इस सब परिवर्तनों के कारण यह ग्रंथ जो अपने प्रारंभिक रूप में संभवतः दस हज़ार श्लोकों में भी कम रहा होगा, बढ़कर एक लाख श्लोकों वाला हो गया। हालाँकि साहित्यिक परंपरा में इस वेद रचना के रचयिता ऋषि व्यास माने जाते हैं। प्रश्न नंबर आठ, आंतरिक समाज में स्त्री पुरुष के मध्य संबंधों की विषमताएँ कितनी महत्वपूर्ण रही होगी, कारण सहित उत्तर दीजिए। उत्तर, आरंभिक समाज में स्त्री पुरुष के संबंधों में अनेक विषमताएँ थी। हालाँकि स्त्रियों के सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था, विशेषकर पुत्रों को जन्म देने वाली माताएँ के प्रति परिजन अधिक स्नेह अभिव्यक्त करते थे, जिनकी क्रोध से अधिक सुंदर, सुशील, वीर, सुदृढ़, संपन्न, विद्वान पुत्र पैदा होते थे। समाज में उन स्त्री को निस्संदेह अधिक सम्मान से देखा जाता था। समाज में पितृसत्तात्मक परिवारों का प्रचलन था। पितृवंशिकता को ही सभी वर्गों और जातियों में अपनाया जाता था। कुछ विद्वान और इतिहासकार सातवाहनों को इसका अपवाद मानते हैं। इसके अनुसार सातवाहनों में मातृवंशिका वंशित वंशिकता थी, क्योंकि इसके राजाओं के नाम के साथ माता के नाम जुड़े हुए हैं। उदाहरण के लिए अभिलेखों से सातवाहन राजाओं के कई पीढ़ियों के राजा गोमती पुत्र श्री श्री सातकर्णी राजा वसिथी पुत्र सामी श्री पुलुमाई राजा गोमती पुत्र समी श्री यन सातकर्णी राजा मधारी पुत्र स्वामी सम सम सक्सेन राजा हरिति पुत्र चतरपन सातकर्णी राजा हरिति पुत्र विनहुकद चतुकुलानंद सातकर्णी राजा गोमती पुत्र श्री विजय सातकर्णी। इन सभी नामों में राजा की एक जैसी पदवी पर ध्यान दीजिए। इसके अलावा अगले शब्द को भी लक्षित लक्षित कीजिए, जिसका पुत्र से अंत होता है। यह एक प्राकृतिक शब्द है जिसका अर्थ पुत्र है। गोमती पुत्र का अर्थ है गोमती का पुत्र, गोमती का गोमती और वसिथी स्त्री वाची नाम है। गो, गौतम और वरिष्ठ यह दोनों वैदिक ऋषि थे, जिनके नाम से गोत्र है। यही नहीं, सातवाहन राजशाही परिवारों में राजा और उनकी पत्नी की आकृतियाँ और प्राय मूर्तियों के रूप में विभिन्न गुफाओं की दीवारों पर उत्कीर्ण किया जाता था। यह यह गुफाएँ और प्रतिमाएँ बौद्ध भिक्षुओं को दान में दी जाती थी। उपनिषद भी समाज में स्त्री पुरुषों के अच्छे संबंधों के प्रमाण देते हैं। बृहदारण्यक उपनिषद में जो आरंभिक उपनिषदों में से एक है, आचार्यों और शिष्यों की उत्तरोत्तर पीढ़ियों की सूची मिलती है, जिनमें से कई लोगों को उनके मातृ नामों से निर्दिष्ट किया गया है। समाज में विवाहिता स्त्रियों अपने पति को सम्मान देती थी और वह प्राय उनके गोत्र के साथ जुड़ने में कोई आपत्ति नहीं करती थी। एक ब्राह्मणीय पद्धति जो लगभग एक हज़ार ईस्वी पूर्व के बाद से प्रचलन में आई, वह लोगों खास तौर से ब्राह्मण को गोत्रों में वर्गीकृत करने की थी। प्रत्येक गोत्र एक वैदिक ऋषि के नाम पर होता था। उन गोत्र के सदस्य ऋषि के वंशज माने जाते थे। गोत्रों के दो नियम महत्वपूर्ण थे। विवाह के पश्चात स्त्रियों को पिता के स्थान पर पति के गोत्र को माना जाता था तथा इस ही गोत्र के सदस्य आपस में विवाह संबंध नहीं कर सकते थे। क्या क्या इस नियमों का समानता अनुसरण होता था? इस बात को जानने के लिए हमें स्त्री और पुरुष नामों का विश्लेषण करना पड़ेगा, जो कभी कभी गोत्रों के नाम से उदित होते थे। हमें कुछ नाम सातवाहनों जैसे प्रबल शासकों के वंश से मिलते हैं। स्त्री को परिवार में माता के रूप में पूरा सम्मान मिले, उसका पति भी यह चाहता था। राज्य परिवारों में स्त्रियों दरवाज दरबारों में उपस्थित होती थी। कुछ स्त्रियों ने स्वयं भी राज्य किया या संरक्षिका बनी संरक्षिका बनी। वह अपने ज्येष्ठ पुत्र को परामर्श देती थी। यह लगभग बात है कि कई बार माता की सलाह बड़ा राजकुमार नहीं मानता था और वह अपने लालच, क्रोध या गलत स्वभाव के कारण अपनी हर इच्छा को पूरा करना चाहता था। इस कुछ इसी प्रकार का महाभारत में उल्लेख मिलता है कि जब कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध अवश्यंभावी हो गया तो गंगा धा गदाधारी ने अपने ज्येष्ठ पुत्र दुर्योधन से युद्ध न करने की विनती की। शांति की संधि करने करके तुम अपने पिता, मेरा तथा अपने शुभचिंतकों का सम्मान करोगे। जो पुरुष अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखता है, वह पुरुष ही राज्य की देखभाल कर सकता है। लालच और क्रोध एक बुरी बला है, किंतु दुर्योधन ने अपनी माँ की सलाह नहीं मानी, फलतः उसका अंत बहुत ही बुरा हुआ। प्रश्न नंबर नौ, उन साक्ष्यों की चर्चा कीजिए जो यह दर्शाते हैं कि बंधुत्व और विवाह संबंधित ब्राह्मणीय नियमों का सर्वत्र अनुसरण नहीं होता था। उत्तर नंबर एक, बंधुत्व संबंधित ब्राह्मणीय नियम और उनका सर्वत्र अनुसरण। कुल शब्द परिवार के लिए संस्कृत ग्रंथों में प्रयोग किया गया है और जाति शब्द किसी बड़े समूह के लिए प्रयोग नहीं किया गया है। बंधुता अपने पारिवारिक जीवन को सहन ही स्वीकार कर लेते हैं, पर परिवार में एक दूसरे के साथ रिश्तों और क्रियाकलापों में भी भिन्न भिन्नता है। कई बार एक ही परिवार के लोग भोजन और अन्य संसाधनों का आपस में मिल बांटकर इस्तेमाल करते हैं और साथ रहते हैं रहते हैं और काम करते हैं, अनुष्ठानों का साथ ही समाधित करते हैं। परिवार एक बड़े समूह का हिस्सा होते हैं जिन्हें हम संबंधी कहते हैं। पारिवारिक रिश्ते नैसर्गिक और रक्त संबंध माने जाते हैं। इतिहासकार परिवार और बंधुता संबंधित विचारों का विश्लेषण करते हैं। इसका अध्ययन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे लोगों की सोच का पता चलता है। संभवतः इस विचारों ने लोगों के क्रियाकलापों को प्रभावित किया होगा। इसी तरह व्यवहार से विचारों में बदलाव आया होगा। महाभारत काल में राज्य परिवारों में बंधुत्व संबंधों में बड़ा भारी परिवर्तन आया। एक स्तर पर महाभारत इसी की कहानी है। यह बादों में दो दलों कौरवों और पांडवों के बीच भूमि और सत्ता को लेकर हुई संघर्ष का चित्रण करती है। दोनों ही दल कुरु वंश से संबंधित थे, जिनका एक एक जनपद पर शासन था। यह संघर्ष एक युद्ध के परिणत हुआ, जिसमें पांडव विजयी हुए। उनके उपरांत पितृवंशिक उत्तराधिकारी को उद्घोषित किया गया। हालाँकि पितृवंशिका महाकाव्य की रचना से पहले ही मौजूद थी। महाभारत की मुख्य कथा वस्तु ने इस आदर्श को और सुदृढ़ किया। पितृवंशिकता में पुत्र पिता की मृत्यु के बाद उनके संसाधनों पर राजाओं के संदर्भ में सिंहासन पर भी अधिकार जमा सकते थे। कभी पुत्र के न होने पर एक भाई दूसरे पर उत्तराधिकारी हो जाता था तो कभी बंधुवादत सिंहासन पर अपना अधिकार जमाते थे। नंबर दो, विवाह संबंधित ब्राह्मणीय नियम का उनका सर्वत्र अनुसरण। जहाँ पितृवंश को आगे बढ़ाने के लिए पुत्र महत्वपूर्ण थे, वहाँ इस व्यवस्था में पुत्रियों को अलग तरह से देखा जाता था। पैतृक संसाधनों पर उनका कोई अधिकार नहीं था। अपने गोत्र से बाहर उनका विवाह कर देना ही वांछित था। इस प्रथा को वही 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 विवाह पद्धति कहते हैं और इनका तात्पर्य यह है कि ऊँची प्रतिष्ठा वाले परिवारों की कम उम्र की कन्याओं और स्त्रियों का जीवन बहुत सावधानी से नियमित किया जाता था, जिससे उचित समय और उचित व्यक्ति से उनका विवाह किया जा सके। इसका प्रभाव यह हुआ कि कन्यादान अर्थात विवाह में कन्या की भेंट को पिता का महत्वपूर्ण धार्मिक कर्तव्य माना गया। नए नगरों के उदय में सामाजिक जीवन अधिक जटिल हुआ। यहाँ पर निकट और दूर से आकर लोग मिलते थे और वस्तुओं की खरीद फरोख्त के साथ ही इस नगरीय परिवेश में विचारों का भी आदान प्रदान होता था। संभवतः इस वजह से आरंभिक व्यवहारों पर प्रश्न चिन्ह लगाए गए। इन चुनौतियों के जवाब में ब्राह्मणों ने समाज के लिए विस्तृत आचार संहिताएँ तैयार की। ब्राह्मणों ने इस आचार संहिताओं का विशेष रूप से पालन करना होता था, किंतु बाकी समाज को भी इसका अनुसरण करना पड़ता था। लगभग 500 ईस्वी पूर्व से इन मापदंडों का संकलन धर्मसूत्र व धर्मशास्त्र नामक संस्कृत ग्रंथों में किया गया। इसमें सबसे महत्वपूर्ण मनुस्मृति थी, जिनका संकलन लगभग 200 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी के बीच हुआ। हालाँकि इन ग्रंथों के ब्राह्मण लेखकों को यह मानना था कि उनका दृष्टिकोण सार्वभौमिक है और उनके बनाए नियमों का सबसे, सबके द्वारा पालन होना चाहिए, किंतु वास्तविक सामाजिक संबंध कहीं अधिक जटिल थे। इस बात को भी ध्यान में रखना जरूरी है कि उपमहाद्वीप में फैली क्षेत्रीय भिन्नताएँ और संचार की बाधाओं की वजह से भी ब्राह्मणों का प्रभाव सार्वभौमिक कदापि नहीं था। मानचित्र कार्य, प्रश्न नंबर दस। इस अध्याय के मानचित्र की अध्याय दो के मानचित्र एक से तुलना कीजिए। कुरु पंचाल क्षेत्र के पास स्थित महाजनपदों और नगरों की सूची बनाइए। मानचित्र के लिए कृपया पुस्तक देखें। उत्तर। संकेत शहरों के नाम हस्तिनापुर, मथुरा, उज्जैन, विराट, कपिल वस्तु, लुम्बिनी, पावा, कुशीनगर, वैशाली, सारनाथ, वाराणसी, बोध गया, श्रावस्ती, पाटलिपुत्र। महाजनपदों के नाम कंबोज, गांधार, कुरु, सुरसेन, मत्स्य, अवंती, चेंदी, वत्स्य, अस्मक, मगध, अंग, कोसक, कौशल, वंजी, काशी, पंचाल, मल्ल, कौशाम्बी। दोनों मानचित्रों की तुलना विद्यार्थी स्वयं करें। परियोजना कार्य कोई एक। प्रश्न नंबर ग्यारह, अन्य भाषाओं में महाभारत की पुनर्व्याख्या के बारे में जानिए। इस अध्याय में वर्णित महाभारत के किन्हीं दो प्रसंगों का इन भिन्न भाषा वाले ग्रंथों में इस किस तरह निरूपण हुआ है, इसकी चर्चा कीजिए। जो भी समानता और भिन्नता और इस वृत्तांत में देखते हैं उन्हें स्पष्ट कीजिए। उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर बारह, कल्पना कीजिए कि आप एक लेखक हैं और एकलव्य की कथा को अपने दृष्टिकोण से लिखिए। उत्तर स्वयं करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.